हालो फेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आप लोगों शुटर डिजाइन बताऊंगी और यह बहुत प्यारे डिजाइन है और यह कैसे बनता है मैं आपको बताऊंगी फेंड्स यह हमने 20 फंदे इसमें फान रखा है इसी में हमारी डिजाइन बनेगी दोनों तरफ से हमने 5-5 फंदे लिया साइड में छोड़ने के लिए बीट में हम 10 फंदे में डिजाइन बताएंगी और डिजाइन कैसे बनेगी यह भी हम आपको बताते हैं और सबसे पहले तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें आप लो और सब्सक्राइब करना ना भूले अब वीडियो को लाइक शेयर करें और कोमेंट करके ज़रूर बताएं चलिए मैं बताते हैं आपको लिजाएं यह फर्ष्ट में हम पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगी फिर इसके बाद चार फंदा हमें एक उल्टा ही बनाना है एक दो तीन चार पांच पांच फंदा हो गया एक फंदा हमने स्लिप किया और चार फंदा हमने उल्टा बनाएं इसके बाद धागा हम पीछे करेंगे फिर एक फंदा हम सीधा बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर दो फंदा हम सीधा बनाएंगे उल्टा बनाएंग फिर धागा पिछ It能 Councillor सीधा बनाएंगे इक फन्दा यहां सीधा हो गया फिर दो फन्दा ув Tracy सीधा फिर दोहufen with a फिर एक खंदा धागा पिछे करके सीधा, फिर धागा आगे करेंगे, यह पांच खंदा धागा पूरा उल्टा पूरी लाइन यह सीधा स्लाइसे कंप्लीट हो गया अब उल्टा स्लाइसे हमें जो हमारा इधर से उल्टा था उसको हम सीधा बनाएंगे यह पूरा हमारा सीधा बनेगा अब से पांच फंदा पाले सीधा बना लेंगे इधर से एक दो तीन चार पांच फिर धागा आगे करेंगे जो हमारा इधर से सीधा था इधर हमारा उल्टा हो जाएगा तो इसको हम एक फंदा बनाएंगे फिर धागा पिछे करेंगे यहां दो फंदा हम जो हमारा सीधे से उल्टा था वो हम सीधा बनाएंगे दो फंदा सीधा बनाएंगे फिर एक फंदा आगे करके उल्टा बनाएंगे फिर धागा पिछे करके दो फंदा हम सीधा बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर एक पूरा हमारा पूरा सीधा बना देंगे पांच फंदा साइड में इस दोनों तरफ से जो हमारा फंदा जैसे है उसी तरीके से बनाना है यह देखर बीच में आए ना एक चोटी आ गई एक दो तीन एक चार चोटी हमारी आएगी और बीच में दो दो फंदा यह उल्टा आ रहा है अगर आपको डिजाइन जब भी बनाना होगा तो आप तो पूल सेटर में डिजाइन बनाएंगे तो आपको बीच में जितना गयफ रखना होगा पांच फंदे का यह चार फंदे का छे फंदे का अपको जितना चाहिए उसी साब से गयफ रखना और बाकि डिजाइन जो है यह हमारी 10 फंदे में बनेगी और 6 सलाइ में ये डिजाइन हमारी प्रेकिशल 6 सलाइ में ये design हमारी complete होगी और ये बांच फंदे बनाई फिर धाला पेशह किया ये जो चोटी है चोटी को पर हम हमें सीधा ही इसे चोटी बनाना है पिर जहां हम उल्टा बनाएं इसको हम उल्टा बनाएंगे इच्छे सलाई हैं पूरा कम्प्लीट करके आगे आगे आपको बताते हैं इच्छे सलाई पूरा हो गया अब इसे हमें कैसे बनाना है दो, तीन, चार पंदा है चार पंदा हमने उल्टा बना लिया इसके बाल एक फंदा हमें छोड़ना है यह तो बीच में एक पंदा यntई और पांच इसमेंं से छह फंदा हमें एक дов एक करके नीचे गिरा के से सिंहों करना है एक फिर इधर वाला 5 ऐंदा हम बीच में लएंगे दे यह तीन फंदा और फिर ये तीन फंदा हम ओपर से साइड मेरे जाएंगे को वीच वाला हम साइड मेरे जाएंगे फिर इसमाइं सeg परा सीठाख करेंगेOh फंदा सीधा फिर दो फंदा यहां उल्टा हो जाएगा हमारा फिर एक फंदा सीधा फिर एक फंदा यह उल्टा यहां एक फंदा भी उल्टा हुआ फिर इसमें हम ऐसे जैसे इसमें बनाया तो इसमें से हमारा एक फंदा बीच में आ जाएगा फिर दो फंदा उल्टा एक बा तो से मिई इसमें एधर से हमें गीच स्वेब्स को हम नीच से लेठेंगे बीच में और इसको घखेंने होनाeties मैं इसे कर ग आ त्सवाल hilar jeopard हम इसलेंगे और इधर वाला फंद एक हैंग मैं उल्टा यहां से दो फंद मारा उल्टा हो जाएगा। फिर ऐख फंद सीधा है。 स्टार को से स्टार के फंद सीधा न के में इस में से लिया अल्टा तो हमारा सीधा हो गया। और 15 मत उलटा फंदा मैं अंहिंता है तो पという ब्झा सबाई है यह सब्सक्राइब踏ब्स कि अब हर बारम को हमें ऐसे ही बनाना है दो दो बनाव नें नेकर लिक्तिता क्लेट ऊप्दीन आज़ाने हैं और दो-दो फंदा हमने बीच में गयव दिया है छे फंदे का और धागे को हमें ऐसे ही फंदे को पलटना है जैसे हमने अभी बताया इसी तरीके से हर 6 सलाई पर एक डिजाइन हमारी कम्प्लिट होती है जब 6 सलाई हो जाएगा तो उसके बाद आपको ऐसे ही बीच से फंदा को पलटना है तो डिजाइन हमारी बन जाएगे और फिर उल्टी साइड से हमें, जो फंदा हमें जैसे दिखता है, वो ऐसे बनाना है, सिधा हमारा उल्टा बनेगा और उल्टा फंदा हमारा सिधा बनेगा उल्टी साइड से, ऐसे हैं, जैसे हमने यह डिजाइन बताया आपको, उसी तरीके से हमने यह डिजाइन पूरा कम् हुई है फिर उसके बाद फिर हमने थागा ये फंदय को पलट के तीन-तीन फंदी फिर दूसरा लिया फिर जब हमारा पूरा हो जाएगा तो फिर हम तीसरा डीजैन बनाएंगे और इसी तरीके से डिजाइन बनी हुई है देखो देखने में कितना प्यारा लग रहा है आप ल लगी